बस बाइट की खबरी लगातार देखने के लिए हमारे योट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और पैल आइकॉन को दबाएं इस खबर के प्राय जग है जैना ज्वेलर्स आबुलेन मेरत मेरत देली के थाना छेत्र से एक संसनी खेज मामला सामने आया है लोहियनगर की रहने वाले एक योवक ने खुद को हिंदू बताकर मोधीनगर की रहने वाली महिला से ये फोन पर दोस्ती कर ली इसके बाद बंगलवार को महिला को घंटगर इस्तित एक होटल में ले जाकर रेप की घटना को अंजाम दिया और उपी की असलियत खुलने पर पीड़ता ने देहली गेट ठाने में उसके खिलाब रिपोर्ट दर्ज कराई है दरसल मोधीनगर निवासी हिंदू विवाहिता के मताबिक लगभग एक महीने पहले उसकी मुबाइल पर एक मिस्ट कॉल आई थी नंबर पर कॉल करने पर सामने वाले वियक्ती ने अपना नाम पवन बताया इसके बाद महीला की पवन से बातशीत शुरू हो गई पवन ने बताया कि वह मेरट के लोहिया नगर में रहता है पेड़िता के हवाले से धीरे धीरे पवन ने उसे अपनी बातों में फसाया और फिर मंगलवार को आरोपी ने महीला को घंटा घर अस्थित होटल में मिलने के लिए मुलाया था आरोप है कि होटल में कमरे में युवक ने महीला के साथ दुशकर्म की घटना को अंजाम दिया इसी बीच महिला को बता लगा कि आरोपी का नाम पवन नहीं बलकि नदीम है जिसके बाद उसने होटल में हंगामा कर दिया मामला भी करता देख आरोपी होटल से फरार हो गया इसके बाद पीडिता थाने पहुंची और आरोपी के खिलाफ दुशकर्ण की रिबोर्ट दर्ज कराई जिस पर कारेवाई करते हुए पुलिस ने आरोपी को गिरफतार कर लिया उस खबर में फिलहाल इतना ही आप देखते रहे ये